Hey friends, welcome to my channel और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं HTML को किस तरह से लिखेंगे और इसका basic syntax क्या है तो next है आपका सबसे पहले हम लोग इसका tax के बारे में समझें तो ये आप देख रहे हैं greater than bracket और less than bracket इसको बोलते है tax जो bracket है greater than और less than इसको बोलते हैं tax example में आप देख सकते हैं greater than bracket स्टार्ट हुआ और उसके अंदर में title लिखा हुआ उके इसके बाद है यहाँ पे less than bracket इसको बोलते हैं एक वो tax बन गए title tag इसके अंदर हम लोग लिख सकते हैं HTML tag, head tag, body tag इतने सारा bracket के अंदर होगा वो सारा tag माना जाएगा इसका in HTML there are mainly two types of tags HTML में दो तरह का tags होते हैं सबसे पहला pair tags the tags which have opening as well as closing are called pair tags जिसका जो tag का opening है और उसका as well as closing भी है उसको बोलते हैं pair tag जैसे कि example में आप देखेंगे HTML का start हुआ यहां पे और HTML यहां पे end होगा end किस तरह से होगा यह bracket से okay slash से तो और body start हुआ यहां पे body यहां पे बंद हुए जिसका तो pair tags किसको बोलते हैं the tags which have opening as well as closing उसे बोलते हैं pair tag next is non-pair tags the tags which have opening but does not have closing are called non-pair tags the tags का opening तो है लेकिन उसका closing नहीं है okay तो उसे बोलते हैं non-pair tags जैसे कि bracket यहां पे आप देखें बियार हो गया HR हो गया break बियार हो गया break HR हो गया horizontal line ठीक है और है next image का image का आप जब करेंगे तब आपको वहां पर दिखेगा कि इसका img एक tag tag तो start हुआ लेकिन उसका कोई closing नहीं हुआ ठीक है और भी इस तरह का है तो उसे को बोलते हैं non-pair tags next आपका attributes और properties किसे कहते हैं तो आप यहां example में आप देख सकते हैं यहां पे एक मैंने body करके tag body tag लिया उसके अंदर लिखे हैं हम लोग बीजी कलर मतलब बैग्राउंड कलर इसका कलर क्या है बैग्राउंड कलर जो है मतलब बाडी का कलर क्या हो मतलब क्या होगा बैग्राउंड कलर तो बैग्राउंड कलर जो है वह attribute हो गया और उसका कलर क्या होगा उसको वह हो गया property of attribute बैग्राउंड कलर ओके